Hello friend, welcome to my channel review after use. और आज मैं आपके लिए लाया हूँ HONDA SP 125। आइए बात करते हैं, लेकिन यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और बताइए आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। आइए बात करते हैं। इसमें हमको मिलता है फुल्ली एलईडी हेडलैम्प, इसमें हमको बल्ब में इंडिकेटर मिलते हैं, इसमें डीआरएल नहीं है इस बाइक में। आप देखिए फ्रंट से इसका लुक, सामने वाइजर पर हमको होंडा होंडा की बैजिंग मिल जाती है, इसके इंडिकेटर बल्ब में ही है। इसके टायर की अगर हम बात करें फ्रंट व्हील की, तो हमको 18 इंचेज के व्हील मिलते हैं। आइए अब इसके चलते हैं इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पर। इसमें हमको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में हमको फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है, जिसमें आप डिजिटल क्लॉक है, फ्यूल फ्यूल गेज है, स्पीडोमीटर है, गियर शिफ्ट इंडिकेटर है, माइलेज है, रियल टाइम माइलेज बताती है बाइक। तो इसमें आपको पूरा चीज़ मिल जाएगा। जैसे आप इग्निशन ऑन करेंगे इसमें आपको डिजिटल मीटर में सब मिल जाएगा। ये देखिए हॉर्न है और इसमें टर्न इंडिकेटर। ये देखिए हमारा हाई बीम, लो बीम और पासिंग स्विच एक ही जगह पर है इसमें। और इस बाइक की प्लास्टिक क्वालिटी अच्छी है। इसमें देखिए हमको ऑन और इंजन किल का स्विच ये रेड वाला एक ही जगह पर मिल जाता है। बाइक का हैंडल बार को थोड़ा खाली खाली रखा गया है, एक ही दो स्विच से ऐसे पासिंग स्विच और वो सब लगा के एक ही जगह पर काम कर लिए हैं। हमारा फ्यूल टैंक कैपेसिटी कैपेसिटी 11 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है। आइए तो बात करते हैं। देखिए होंडा की बैजिंग हमको इसके टैंक कॉल पर मिल जाती है, जो कि three D three D logo badging है इसकी, तो काफ़ी अच्छा लगता है। अगर इसकी बात करें इंजन की, तो इसमें हमको 124 सीसी का single cylinder air cooled B S six F I four stroke two valve engine मिलता है, जो कि पावर जनरेट करता है seven ten point seven two B H P की पचहत्तर सौ आर पी एम पर, और ten point nine newton metre torque generate करता है सिक्स थाउजेंड आर पी एम पर। बात करें इसके पिछले सस्पेंशन की, तो हमको पीछे मिलता है हाइड्रोलिक सस्पेंशन। और ये देखिए इसमें पिलियन के लिए फुटरेस्ट का भी ऑप्शन है, साड़ी गार्ड दिया हुआ है। इसके रेड कलर की सस्पेंशन का कलर काफ़ी बेहतरीन है और ये बाइक अपने आप में यूनिक बाइक है, क्योंकि ये ऑल इन ब्लैक कलर है, इसमें किसी तरह की कोई स्टिकरिंग नहीं है। और इसके बात करें ग्रैब रेल की, तो ग्लॉसी ग्रैब रेल मिलता है इसमें हमको। देखिए इसका सस्पेंशन एडजस्टेबल भी है और रेड कलर का सस्पेंशन काफ़ी बेहतरीन लग रहा है। और पिलियन फुटरेस्ट भी है इसमें, लेडीज फुटरेस्ट भी बनाया है कंपनी ने। ये काफ़ी मजबूत और काफ़ी अच्छा। इसके टेल लाइट की बात करें, हमको टेल लाइट एलईडी मिलती है और बल्ब इंडिकेटर के साथ मिलता है। नंबर प्लेट के लिए भी लाइट मिलती है, होंडा की बैजिंग मिलती है हमको पीछे। और पिछले टायर की अगर बात करें तो 18 इंचेज के टायर ये भी हैं हमारे। और ये देखिए इसका लुक, इसमें हमको ब्रेकिंग सिस्टम सीबीएस मिलता है, होंडा का सीबीएस ब्रेकिंग सिस्टम है, इसमें एबीएस नहीं है। एस पी वन ट्वेंटी फाइव की बैजिंग मिलती है हमको इस तरफ। ओवरऑल बाइक का ब्लैक लुक मुझे मैट फिनिश में काफ़ी बेहतरीन लग रहा है। ये ऑल इन ब्लैक और पहली बार यूट्यूब पर आया है ये बाइक इस तरह से। अभी तक होंडा की ये पहली बाइक है जो ऑल इन ब्लैक कलर में एस पी वन ट्वेंटी फाइव आप देख रहे हैं। और ये देखिए इसमें किक स्टार्ट का भी ऑप्शन मिलता है बाइक में। ओवरऑल बाइक का लुक काफ़ी बेहतरीन है। तो बाइक का माइलेज जो है 65 किलोमीटर पर लीटर का मिलेगा मैक्सिमम, अधिक से अधिक आपको इतना मिल पाएगा। और इसकी प्राइस की बात करें, बाइक हमको दो वेरिएंट में आती है, डिस्क और ड्रम। इसके ड्रम ब्रेक 130 mm की साइज़ होती है, डिस्क प्लेट की साइज़ इसकी 240 mm की है डिस्क प्लेट की साइज़। और बात करें इसके वेरिएंट की तो इसका प्राइस आपको मिलेगा डिस्क ब्रेक का वन पॉइंट एक लाख पाँच हज़ार रुपये से शुरू हो सकता है, मिल जाए आपको। और इसका ड्रम ब्रेक वाला मिलेगा वेरिएंट एक लाख तक मिल जाएगा आपको। अलग अलग ज़िले में अलग अलग वेरी करता है, इसलिए प्राइस के बारे में पूरा ओपन नहीं करेंगे, लेकिन एक लाख से लेकर एक लाख दस हज़ार तक में एक बाइक आपको मिल जाएगी ऑन रोड। बाइक के गियर सिस्टम की बात करें तो five speed manual transmission gear मिलता है इसमें, फर्स्ट डाउन और all up gear system bike में हमको मिलता है। बाइक का सीट, बाइक की सीट काफ़ी कंफर्टेबल है, बाइक लॉन्ग राइडिंग के लिए भी अच्छी है और लुक वाइज भी बाइक काफ़ी बेहतरीन है। होंडा अपनी माइलेज और इंजन परफॉर्मेंस के लिए ही जानी जाती है। और थैंक्स टू होंडा भदोही, जिनका शोरूम हमारा रजपुरा पर है, इनका काफ़ी काफ़ी हेल्पफुल यहाँ के एम्प्लॉय भी हैं। तो आप चाहें अगर होंडा की बाइक परचेज करना तो आप भदोही के शोरूम पर रजपुरा पर देख सकते हैं। और ओवरऑल बाइक का लुक कंपनी ने काफ़ी बेहतरीन बनाया है। इसका front suspension, telescopic suspension, bike disc और ड्रम दोनों वेरिएंट में आती है। तो ये देखिए हमारा ड्रम वेरिएंट वाला है, इसका ड्रम वेरिएंट, इसमें ब्रेकिंग सिस्टम हमारा होंडा का सीबीएस मिलता है। और यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और बताइएगा कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा। Thank you.